नमस्कार साथियों। तो ये जो एशियन गेम्स की आज क्लास बच्चों हम करने वाले हैं, क्योंकि आपका एग्ज़ाम पेट वालों का है, एग्ज़ाम हर एग्ज़ाम के लिए है ये, लेकिन क्योंकि पेट वालों का नज़दीक है तो इसका रिवीजन की आपको उस टाइम ज़रूरत ना पड़े, इसलिए बिल्कुल नज़दीक में ही हो रहा है, ठीक है। चलो, एक बच्चों आप लोगों की डिमांड थी कि चंद्रयान की क्लास, ठीक है, चंद्रयान और संसद, वैसे मैंने करा तो दी थी लेकिन मैंने क्लास में ही कराई थी, अलग से नहीं कराई थी। तो आज सुबह मैंने सुबह वाली क्लास जो थी उसमें चंद्रयान और संसद ही दोनों करा दिए, उसमें आज के क्वेश्चन नहीं कराए हैं, ठीक है। तो वो मैंने अपडेट भी करा दिया है, अगर आप कहेंगे तो मैं वो चंद्रयान और संसद के जो सवाल बन सकते हैं वो सारे उसमें हैं और मैं आपको शेयर कर दूंगा बच्चों टेलीग्राम पे, और आपकी इस प्लेलिस्ट में भी शाम वाली में उसे ऐड करवा दूंगा, ठीक है। अगर टेलीग्राम ना पता हो तो अभी जब हम क्लास ख़त्म करेंगे तो मैं बताऊंगा कि कौन सा हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। तो दोनों देख लेंगे आप, चंद्रयान भी उसी में हो जाएगा आपका और संसद भी हो जाएगी, और आज एक आपका एशियन गेम्स हो जाएगा। तो तीन मेजर टॉपिक आपके एक दिन में खत्म हो गए बच्चों, ठीक है। चलो <coughs> बात करते हैं एशियन गेम्स की। तो एशियन गेम्स बच्चों देखो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रतियोगिता है। अगर बात करें एशिया में तो खेलों की अगर बात आप करोगे तो पहले नंबर पे आती है। जो एशिया में खेल होते हैं तो उनमें एशियन गेम्स पहले नंबर पे आएगा। तो बच्चों ये जो है एशियन गेम्स के बारे में हम बात करते हैं कि कौन इसे मान्यता देता है। तो आपकी ओलंपिक कराने वाली संस्था है ना, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी, उसी के द्वारा इन खेलों को मान्यता मिली हुई है। किसके द्वारा बच्चों? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी आईओसी के द्वारा ही इन्हें मान्यता मिली हुई है बच्चों। और कौन सी संस्था इन्हें आयोजित करवाती है? तो जैसे बच्चों, जैसे दुनिया का ओलंपिक परिषद है, जैसे भारत का है, वैसे ही एशियाई ओलंपिक काउंसिल भी है, ठीक है। एशियन यानी एशिया की ओलंपिक परिषद भी है, वो इन्हें आयोजित करवाती है। जैसे आपने देखा होगा ना, आईसीसी जो टूर्नामेंट करवाती है इंटरनेशनल लेवल पे, बीसीसीआई जो भारत में करवाती है, और एशिया कप कौन सा, वहां भी क्या है बच्चों, एशियन क्रिकेट काउंसिल है, एसीसी। तो इसी तरह इसमें भी है, ठीक है। जो एशियाई ओलंपिक परिषद है उसके द्वारा ये आयोजित किए जाते हैं। अब जब एशियाई ओलंपिक परिषद की बात चल रही है तो इसका मुख्यालय भी पूछ सकते हैं आपसे। एशियाई ओलंपिक परिषद का मुख्यालय कहां पर है बच्चों? कुवैत सिटी में है। कहां पर? कुवैत सिटी में। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी द्वारा ये मान्यता प्राप्त है। संस्था बच्चों एशियाई ओलंपिक परिषद इनका क्या कराती है? खेलों का आयोजन करवाती है, जिसका मुख्यालय कहां पर है? कुवैत सिटी में है बच्चों। अगर बात करें तो एशिया की सबसे बड़ी खेल प्रतियोगिता है, और अगर बात करें तो चार साल में एक बार ये आयोजित की जाती है। कितने में?
चार साल में एक बार आयोजित की जाती है। अगला सवाल इससे बनता है, इसका प्रतीक चिन्ह क्या है एशियन गेम्स का? तो एशियन गेम्स का प्रतीक चिन्ह होता है बच्चों चमकता हुआ सूरज। क्या है? चमकता हुआ सूरज होता है एशियन गेम्स का प्रतीक चिन्ह बच्चों। क्या होता है? चमकता हुआ सूरज। पहले एशियाई खेल, फिर अगला सवाल यहां से बनता है और ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि 1951 में हुए थे। कब हुए थे? 1951 में, ध्यान रखना है बच्चों, पहले और नई दिल्ली में हुए थे। यानी शुरुआत ही, जन्म ही कहां पे हुआ था एशियाई खेलों का? भारत में हुआ था। शुरुआत हुई थी भारत में उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में बच्चों। उसके बाद भी क्या कभी भारत में एशियन गेम्स हुए? सीधे सीधे सवाल पूछा जाता है। और उन्नीस सौ बयासी में हुए थे। कब हुए थे बच्चों? उन्नीस सौ बयासी में। और ये नवें नंबर के थे। कौन से? नाइन्थ। ध्यान रखना है बच्चों, ये नाइन्थ नंबर के थे। उन्नीस सौ इक्यावन, कौन से बच्चों? उन्नीस सौ इक्यावन। और उसके बाद सीधे उन्नीस सौ बयासी में भारत हुए और ये दो बार ही भारत में हुए हैं केवल। कितने बार हुए हैं? आज तक दो बार ही भारत में हुए हैं बच्चों, ध्यान रखना है, ठीक है। पहली बार शुभंकर उन्नीस सौ बयासी, पहली बार शुभंकर कब लाया गया था? उन्नीस सौ बयासी में मस्कट लाया गया था बच्चों पहला, और अप्पू नाम का था जो एक भारतीय हाथी का प्रतीक था। किसका? भारतीय हाथी का। तो पहले एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन में, कहां पर? नई दिल्ली में। क्या एक ही बार हुए हैं? दो बार हुए हैं। दोबारा कब हुए? उन्नीस सौ बयासी में हुए। कौन से हुए? नवे हुए। कौन से? नवे नंबर के बच्चों। क्या तीसरी बार कभी दिल्ली में हुए या भारत में? नहीं, कभी तीसरी बार नहीं हुए बच्चों, ठीक है। पहली बार शुभंकर भी भारत में जो हुए थे नाइन्थ एशियन गेम्स यानी 1982 में, उसी में अपनाया गया। क्या अपनाया गया था? अप्पू। ये किस चीज को रिप्रेजेंट करता था? एक भारतीय हाथी को रिप्रेजेंट करता था। क्या? भारतीय हाथी को रिप्रेजेंट करता था बच्चों, ध्यान रखना है, ठीक है। चलो, अट्ठारहवें एशियन गेम्स अब पिछले पूछेगा क्योंकि अभी तो उन्नीसवें हुए हैं, तो अट्ठारहवें हुए थे इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग में। अट्ठारहवें जकार्ता और पालेमबांग में, अट्ठारहवें जकार्ता और पालेमबांग में, जिसमें भारत के कुल पदक थे सत्तर। कितने पदक थे बच्चों? <laughs> भारत के कुल पदक थे सत्तर। अगर बीसवां पूछ ले, उन्नीसवां तो आपको पता ही है, अभी चीन में हांगझू में हुए हैं, ठीक है, चाइना में हांगझू में। अगर बीसवां पूछ ले तो आप बताओगे आइची नागोया जापान में। आइची नागोया जापान में। कहां? आइची नागोया जापान में। कहां पर? आइची नागोया जापान में बच्चों, याद रखना है, ठीक है। और एशियाई खेल जो 2022 में हुए, ये 22 वाले ही खेल 23 में हुए हैं, इसलिए नाम इनका अक्सर 22 ही बोला जाएगा, अक्सर ये 22 के तौर पे ही बोले जाएंगे। तो पेपर में अगर 22 आ जाए तो ठीक है, और 22 ना आए तब 23 आए तो कोई बात नहीं, वरना है तो ये 22 के खेल, ठीक है। दो नए खेल शामिल किए गए थे, ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांसिंग। कौन से दो नए खेल? एक तो ई स्पोर्ट्स और दूसरा ब्रेक डांसिंग, ये दो नए खेल इसमें <laughs> शामिल किए गए थे बच्चों, ठीक है। चलो, आयोजन स्थल तो चीन के हांगझू में, चीन के हांगझू में ये जो स्टेडियम आप देख रहे थे ना, इसे बिग लोटस भी कहा जाता है, इसे बिग लोटस भी कहा जाता है बच्चों। तो इसके हांगझू में हुए थे चीन के में, ये भी आपके दिमाग में होना चाहिए बच्चों। पदक तालिका में पहले स्थान पर चीन था, इस बारे में तो कोई आपको डाउट होगा ही नहीं। और भारत का स्थान आपको पता होना चाहिए चौथा था। भारत ने कुल पदक जीते हैं 107। पहली बार भारत तीन अंकों में पदक लेकर आया है, तीन अंक यानी कि 100 या उससे ज्यादा, तो भारत पहली बार लेकर आया है बच्चों। भारत के पदक आपको याद भी होने चाहिए, 28, 38, 41, 28, 38, 41, संख्या हो जाएगी 107। कितनी हो जाएगी बच्चों? 107 हो जाएगी संख्या। 28 हैं गोल्ड मेडल, 38 हैं क्या सिल्वर मेडल, 41 हैं ब्रॉन्ज मेडल, और कुल मिला के हैं 107 मेडल। कितने हैं? कुल 107। तो आयोजन स्थल हांगझू में, पहले स्थान पर चीन, भारत का पदक तालिका में स्थान चौथा, कुल पदक 107, भारत के कितने स्वर्ण पदक 28, कितने रजत 38 और कितने कांस्य वो हैं 41 बच्चों, ठीक है। चलो, भारत के लिए 100वां पदक बहुत महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि 100 संख्या हमारा इस बार का टारगेट था। हमारी जब टीम गई थी और सरकार ने भी ये टारगेट बना रखा था कि कम से कम 100 पदक इस बार जीत के आए, और बच्चों खिलाड़ियों ने उसे पूरा भी किया। तो 100वां पदक महिला कबड्डी ने चीनी ताइपे को हराया था। महिला कबड्डी ने क्या जीता था हमारी ने? Gold medal. जो महिला कबड्डी टीम है उसने गोल्ड मेडल जीता था और चीनी ताइपे को हराया था हमने। किसको हराया था? चीनी ताई को हराया था बच्चों, ठीक है। चलो, मोटो क्या है इसका? Heart to heart at the rate future. महिला कबड्डी टीम चीनी ताइपे को हराया था। Heart to heart at the rate future ध्यान रखना है, इसका मोटो था। Official theme song with you and me, official theme song क्या था? With you and me. तो भारत के लिए 100वां पदक महिला कबड्डी टीम ने क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता। किसे जीता? चीनी ताइपे को हराया। मोटो क्या था? Heart to heart at the rate future. बच्चों ऑफिशियल थीम सॉन्ग क्या था? With you and me. चीन ने कितनी बार मेजबानी की है कुल मिला के? तीन बार। हमने कितने बार? दो बार। चीन ने कितने बार? तीन बार। हमने कितने बार? दो बार। चीन ने कितने बार? तीन बार। हमने कितने बार? दो बार। बच्चों इसमें कुल खेल 40 शामिल किए गए थे। और अब तक का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका बच्चों शुभंकर क्या था? तो चेन चेन, ठीक है बच्चों, कांग कांग लियान लियान। वैसे वर्ड तो है चेन कांग लियान, लेकिन उसे रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। और ये तीनों स्पोर्टी रोबोट हैं, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए बच्चों स्पोर्टी रोबोट हैं ये तीनों ही। क्या नाम है इसका? Chen Chen Kang Kang Lian Lian, Chen Chen Kang Kang Lian Lian, Chen Chen Kang Kang Lian Lian, इसका ध्यान रखना है बच्चों। बिल्कुल एक बच्चा पूछ रहा है क्या गागर में सागर दिल्ली पुलिस के लिए भी आएगी? बच्चों दिल्ली पुलिस के लिए भी गागर में सागर आएगी। एक बच्चा पूछ रहा है पेट के लिए केवल सफिशियंट है क्या? वही पेट के लिए बच्चों सफिशियंट नहीं, केवल गागर में सागर सफिशियंट किसी के लिए भी नहीं हो सकती। उसमें तो हम महत्वपूर्ण चीजें लाने की कोशिश करते हैं, बाकी शाम की क्लास जो है वो आपको लेनी है, तभी आपका अच्छे से पेपर जाएगा, चाहे आप पेट की तैयारी कर रहे हो चाहे दिल्ली पुलिस की, ठीक है। चलो पेट वाले बिल्कुल लेना है, आकांक्षा लेनी ही है, क्लास लेनी है, ले सकते हैं नहीं लेनी है। भारतीय दल की ऑफिशियल स्पॉन्सर कंपनी, जो भारतीय दल था उसकी ऑफिशियल स्पॉन्सर कंपनी थी हमारी अमूल। कौन सी? अमूल। अब दूसरा सबसे महत्वपूर्ण सवाल आज तक का, अभी तक का इसमें, वो सबसे पहले पूछता है बच्चों ध्वजवाहक यानी फ्लैग बियरर। जब ओपनिंग सेरेमनी होती है और क्लोजिंग सेरेमनी होती है तो हर देश का अपना दम क्या चलता है बच्चों? दल चलता है। हर देश का अपना दल चलता है, तो उस दल में एक झंडे को लेके भी लोग चलते हैं, कभी-कभी एक, कभी-कभी दो। तो जब हमारा उद्घाटन हुआ तो उसमें ध्वजवाहक यानी फ्लैग बियरर के तौर पे कौन-कौन थे? लवलीना बोरगोहेन जो कि हमारी मुक्केबाज हैं। कौन है बच्चों? मुक्केबाज हैं लवलीना बोरगोहेन। और दूसरे बच्चों हमारे हरमनप्रीत सिंह जो हॉकी के कप्तान हैं। क्या है? हॉकी के कप्तान, याद रखना है। तो भारतीय दल की ऑफिशियल स्पॉन्सर क्या है? वो तो है अमूल कंपनी। भारतीय दल के ध्वजवाहक उद्घाटन में तो भाई मुक्केबाज और हॉकी वाले हरमनप्रीत सिंह, लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत सिंह बच्चों। और जब समापन हुआ, जब खेल समाप्त हुए, तो उसमें पीआर श्रीजेश। कौन? पीआर श्रीजेश। बच्चों जब लास्ट में ना कई बार ऐसा भी होता है कि जो जो खिलाड़ी खेलते चले जाते हैं ना वो वापस आते चले जाते हैं, जिनका खेल समाप्त हो गया, तो फिर जो बचे हुए खिलाड़ी हैं उनमें से ही किसी से कोई ना कोई है, उन्हीं में से कराना पड़ेगा, है ना। तो फ्लैग बियर ध्यान रखना है बच्चों, पीआर श्रीजेश जो हैं इन्होंने समापन में, और बच्चों है ना, और लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत सिंह ने किसमें? उद्घाटन में। भारत के कुल 655 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था बच्चों। इनकी कुछ मुख्य मुख्य बात देख लेते हैं। जैसे हमने पुरुष क्रिकेट में क्या जीता? हमने गोल्ड मेडल जीता। हमने महिला क्रिकेट में भी गोल्ड मेडल जीता। महिलाओं ने श्रीलंका को हराया था, लेकिन पुरुषों के साथ हम अफगानिस्तान के साथ पहुंचे फाइनल में, पर वो फाइनल हो ही नहीं पाया। अफगानिस्तान के साथ हम पहुंचे लेकिन वो फाइनल हो ही नहीं पाया और इसलिए बेहतर रैंकिंग के आधार पर भारत को विजेता घोषित कर दिया गया। तो हमें अगर ये पूछे किसके साथ खेले तो फिर ठीक है, है ना, अफगानिस्तान की बैटिंग भी हो गई थी, लेकिन अगर हराने वाली बात है तो हमने वैसे तो मैच खेल के तो हराया नहीं है। देख लेना सवाल जिस तरह से पूछे। पुरुष क्रिकेट टीम में हम अफगानिस्तान के साथ फाइनल में पहुंचे, गोल्ड मेडल जीता। महिला क्रिकेट टीम में भी हमने गोल्ड मेडल जीता है। और बच्चों इकतालीस साल बाद हमने एक बच्चों गोल्ड मेडल जीता है खेल में, और वो कौन सा है? घुड़सवारी। इकतालीस साल बाद हमने गोल्ड मेडल जीता है इस खेल में, और ये क्या है? घुड़सवारी है। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। चलो पदक तालिका में पहले चार जो है उनका पता होना चाहिए आपको। पहले नंबर पे तो चीन है बच्चों, सीधी सीधी सी बात है। तीन सौ तिरासी टोटल पदक हैं, दो सौ एक गोल्ड है जिसमें से, ठीक है, दो सौ एक गोल्ड है। दूसरा नंबर बच्चों जापान का है, किसका है? दूसरा जापान का है। तीसरे नंबर का दक्षिण कोरिया और चौथे नंबर पे भारत। और इसमें भी भारत के पदक आपको बिल्कुल रटे होने चाहिए, अट्ठाईस, अड़तीस, इकतालीस, एक सौ सात, अट्ठाईस, अड़तीस, इकतालीस, एक सौ सात। चीन के कुल पदक हैं तीन सौ तिरासी, जिसमें से दो सौ एक गोल्ड। एकमात्र टीम जिसने दो सौ गोल्ड का आंकड़ा छुआ तो वो भी चीन है। क्या है बच्चों? वो चीन है। ये चारों आपको पता होने चाहिए। क्या है? <laughs> चारों आपको पता होने चाहिए। कुछ और थोड़े थोड़े अब तक के तो ऐसे फैक्ट थे जो आपके दिमाग में बिल्कुल रटे होने चाहिए। अब ऐसे हैं जो थोड़ा एक दो बार आप देख लो, क्योंकि अगर सीधे सीधे पूछ लिया, अभी एक दो महीने में, दो तीन महीने में इस तरह के भी पूछ सकता है, जब ताज़ा ताज़ा है हमारा ये खेल, तो फिर पूछेगा तो आप बता पाओ जिससे कि। चलो जैसे पचास मीटर की जो है बच्चों, पचास मीटर की थ्री पोजीशन राइफल, व्यक्तिगत का मतलब होता है जब एक खिलाड़ी अपने खुद के तौर पे खेले, बस एक तो टीम के तौर पे खेले वो, एक बस वो अकेला खेले, तो ये व्यक्तिगत का मतलब वही होता है। तो 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल में बच्चों किसने विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो सिफ्त कौर सामरा ने। सिफ्त कौर सामरा ने बनाया किसमें? 50 मीटर थ्री पोजीशन में। और जब विश्व रिकॉर्ड बनेगा तो गोल्ड मेडल तो अपने आप ही जीत जाएगा, गोल्ड मेडल तो अपने आप ही जीत जाएगा बच्चों, ठीक है। चलो इसके अलावा बच्चों पूछेगा आपसे पहला गोल्ड मेडल कौन सा, तो शूटिंग टीम थी दस मीटर एयर राइफल। पहला गोल्ड मेडल हमने किसमें जीता? दस मीटर एयर राइफल में। किसमें जीता? दस मीटर एयर राइफल में। कौन कौन से खिलाड़ी थे इसमें? दिव्यांश सिंह पवार, रुद्रांश पाटिल, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर। यानी रुद्रांश, दिव्यांश और ऐश्वर्या, रुद्रांश, दिव्यांश और ऐश्वर्या, रुद्रांश, दिव्यांश और ऐश्वर्या, ये तीन है, ध्यान रखना है बच्चों। इन तीनों ने दस मीटर एयर राइफल में क्या जीता? गोल्ड मेडल, और वो भारत का इन खेलों में पहला गोल्ड मेडल था।
2022 वाले खेलों में पहला गोल्ड मेडल था। जैसे सौवां सदक में, सौवां पदक मैंने बताया महिला कबड्डी में चीनी ताइपे को हराया, उसी तरह ये पहला गोल्ड मेडल है बच्चों, ठीक है। चलो सबसे ज्यादा पदक हमने किस खेल में जीते? तो हमने एथलेटिक्स में 29 पदक जीते। कुल मिला के कितने? 29 पदक जीते, जिसमें से 6 गोल्ड हैं। एथलेटिक्स में हमने कितने पदक जीते हैं बच्चों? 29 जीते हैं। जल्दी से देखो एक बार फिर से देखो, पहले नंबर पे चीन है पदक तालिका में, दूसरा स्थान जापान का, तीसरा स्थान है दक्षिण कोरिया का, चौथा है बच्चों किसका? भारत का है। 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल में हमारा रिकॉर्ड बनाया, विश्व रिकॉर्ड किसने? सिफ्त कौर सामरा ने बनाया, सिफ्त कौर सामरा। हमने गोल्ड मेडल जीता, किसमें जीता बच्चों? हमने 10 मीटर एयर राइफल में, और ये हमारा कौन सा गोल्ड मेडल था? हमारा ये पहला गोल्ड मेडल था, हमारी पुरुषों की टीम ने जीता था इन खेलों का पहला गोल्ड मेडल बच्चों। सबसे ज्यादा हमने पदक किसमें जीते? एथलेटिक्स में, कुल 29 में से 6 गोल्ड मेडल। हमने सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किसमें जीते? तो निशानेबाजी में। देखो हम यहां देख रहे थे कि पदक तो हमने 29 जीत लिए हैं, लेकिन गोल्ड 6 हैं। कितने गोल्ड? तो यहां बच्चों एशियन गेम्स में गोल्ड हमने सबसे ज्यादा निशानेबाजी में सबसे ज्यादा निशाना लगाया गोल्ड पे, सबसे ज्यादा निशाना लगाया गोल्ड पे, इस तरह से हम याद करेंगे, ठीक है, इस तरह बच्चों। चलो अब आपसे पूछेंगे कि भाला फेंक में हमने गोल्ड मेडल जीता, किसने जीता है? अन्नू रानी ने, महिलाओं की कैटेगरी में। और पुरुषों की कैटेगरी में किसने जीता है बच्चों? नीरज चोपड़ा ने। तो आपसे पूछेगा महिला भाला फेंक खिलाड़ी कौन है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता? अन्नू रानी है। बच्चों पुरुष खिलाड़ी कौन है? नीरज चोपड़ा है। अन्नू रानी, नीरज चोपड़ा, ध्यान रखना है। 3000 मीटर में गोल्ड किसने जीता है? अविनाश मुकुंद साबले ने। पचास पांच हजार मीटर में किसने जीता है रजत पदक? अविनाश मुकुंद साबले। तो 3000 मीटर स्टीपल चेज में गोल्ड जीता है अविनाश मुकुंद साबले ने। 5000 मीटर में रजत जीता है अविनाश मुकुंद साबले ने। तो ये भी आपको याद रखना है। शॉर्ट पुट का महत्वपूर्ण होता है। शॉर्ट पुट जानते हो, गोला फेंक टाइप का जो होता है, उसमें तजिंदर पाल सिंह तूर हैं, ध्यान रखना है, और भारत के बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं, ठीक है। जेवलिन में नीरज चोपड़ा ने, और नीरज चोपड़ा ने रिपीट किया है, यानी 2018 में भी जीता था, 2018 में भी जीता था बच्चों, ध्यान रखना है, जब इंडोनेशिया में हुआ था, जकेर्ता, जकार्ता और पालेमबांग में, जकार्ता और पालेमबांग में हुआ था, तब भी जीता था। तो तजिंदर पाल सिंह तूर ने शॉर्ट पुट में जीता है गोल्ड मेडल। जेवलिन थ्रो में इन्होंने। पारुल चौधरी ने क्या जीता है? गोल्ड मेडल। कितने मीटर रेस में? 5000 में। और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत चर्चा में रेस रही थी, क्योंकि पारुल चौधरी ने लास्ट की 10 सेकंड में इतना जोर लगा दिया था कि पीछे चल रही थी, लेकिन लास्ट 10 सेकंड में पार बोली सबसे आगे, ठीक है, तो इसलिए ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो बच्चों शॉर्ट पुट में Tajinder Pal Singh Toor gold medal, javelin में अन्नू रानी और नीरज चोपड़ा अपने अपने वर्ग में गोल्ड मेडल बच्चों। 5000 मीटर में स्वर्ण पदक पारुल चौधरी ने। स्क्वैश का जो पुरुष टीम होती है ना स्क्वैश की, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। और स्क्वैश की जो मिक्स टीम होती है उसने भी गोल्ड मेडल जीता। पुरुषों की जो है स्क्वैश टीम गोल्ड मेडल, और जो मिक्स है महिला, जो पुरुष, जो स्क्वैश की टीम उसमें भी गोल्ड मेडल, ठीक है। ये दोनों ध्यान रखने हैं। तीरंदाजी के दो तीन ध्यान रख लेना बच्चों। तीरंदाजी में शायद ये तो नहीं पूछेगा किसमें क्या पदक जीता, लेकिन आपसे नाम पूछ सकता है कि ये खिलाड़ी किससे संबंधित है, ये खिलाड़ी किससे संबंधित है। देखो ओजस प्रवीण देवताले, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था व्यक्तिगत। व्यक्तिगत जानते हो यानी इंडिविजुअल, यानी खुद एक खिलाड़ी के तौर पे हिस्सा लेके। तो ओजस प्रवीण देवताले ने गोल्ड मेडल जीता था। और उधर महिलाओं में ज्योति सुरेखा वेनम ने, ओजस प्रवीण देवताले ने गोल्ड मेडल जीता, इधर ज्योति सुरेखा वेनम ने जीता, इधर दोनों ने टीम के तौर पर भी जीता। यानी जब टीम बन गई, एक महिला एक पुरुष हो गई, जब टीम बन गई तो टीम के तौर पे भी, यानी इन्होंने अपना इंडिविजुअल भी जीता और टीम के तौर पे भी गोल्ड मेडल जीता। तो ये इसका बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, ये महत्वपूर्ण है, याद रखना है, ठीक है। चलो इसके अलावा महिला टीम ने भी जीता जिसमें ज्योति सुरेखा शामिल थी। इन्होंने भी बच्चों महिला टीम ने भी जीता जिसमें ज्योति सुरेखा शामिल थी, तो ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई अभी जो सात्विक साईराज रंकी रेड्डी है और चिराग शेट्टी है, इन्होंने क्या जीता है? इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, डबल्स का गोल्ड मेडल पहली बार, डबल्स का गोल्ड मेडल पहली बार जीता है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने बच्चों। महिला कबड्डी टीम गोल्ड मेडल जीता है, पुरुष कबड्डी टीम गोल्ड मेडल जीता है। महिला वालों ने सौवां पदक जीता था, चीनी ताइपे को हराया था। और बच्चों पुरुष ने ईरान को हराया था, पुरुष कबड्डी टीम ने ईरान को हराया था, ठीक है। पुरुषों की हॉकी टीम ने हमने क्या जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। और महिलाओं की हॉकी टीम में हमने कांस्य पदक जीता है। तो पुरुषों की जो हॉकी टीम है हमने किसको हराया? जापान को हराया। तो टीम में हमारे किस किस में हो गए गोल्ड मेडल? देखो स्क्वैश में हमारा गोल्ड मेडल हो गया, ठीक है। नंबर दो टीम में, टीम के तौर पे क्रिकेट में चाहे महिला है चाहे पुरुष है हमारा गोल्ड मेडल हो गया बच्चों। कबड्डी में चाहे महिला है चाहे पुरुष है हमारा गोल्ड मेडल हो गया बच्चों, ठीक है। चलो हॉकी में पुरुषों में गोल्ड मेडल, महिलाओं में कांस्य पदक। तो ये टीम वाले पदक हैं और ये आपको रखने हैं याद। क्या रखने हैं बच्चों? ये आपको रखने हैं याद। अब अगले पांच मिनट में मैं आपको इसका जल्दी से रिवीजन करवा देता हूँ। तो अगर पेपर से जाने से पहले एक बार ये रिवीजन देख जाना, केवल पाँच मिनट में करते हैं महत्वपूर्ण चीज़ों का, ठीक है। चलो एशियन गेम्स के बारे में बात करेंगे। तो बच्चों देखो, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं। कौन आयोजन करवाता है? तो एशियाई ओलंपिक परिषद करवाता है। इसका कहाँ पर है मुख्यालय? कुवैत सिटी में इसका मुख्यालय है। एशिया की सबसे बड़ी प्रतियोगिता कौन सी होती है? तो एशियन गेम्स ही होते हैं बच्चों। कितने साल में एक बार? चार साल में एक बार होते हैं। इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? चमकता हुआ सूरज इनका प्रतीक चिन्ह है बच्चों। पहले कहां पर हुए थे?
उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में हुए थे। किस संस्था द्वारा बच्चों? एशियाई ओलंपिक परिषद के द्वारा। भारत में कुल मिला के कितने बार हुए हैं? दो बार हुए हैं। उन्नीस सौ इक्यावन में पहले थे, कहां पर हुए? नई दिल्ली में। बच्चों उन्नीस सौ बयासी में नौवें थे, वो भी कहां पर हुए? नई दिल्ली में। ठीक है, नई दिल्ली में ही पहले, नई दिल्ली में ही नौवें। पहली बार शुभंकर कब आया था? उन्नीस सौ बयासी में आया था। क्या नाम था? अप्पू, भारतीय हाथी था बच्चों। अट्ठारहवें कब हुए थे? दो हज़ार अट्ठारह में। कहां पर? इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग में। भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? सत्तर पदक जीते थे। कितने? सत्तर जीते थे बच्चों। बीसवें कहाँ होंगे? आइची नागोया जापान। कहाँ होंगे? आइची नागोया जापान में होंगे, ध्यान रखना है बच्चों। दो हज़ार बाईस के जो उन्नीसवें एशियाई खेल थे उसमें कौन-कौन से खेल शामिल हुए? तो ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांसिंग। ठीक है, चलो दो हज़ार तेईस के एशियाई खेलों के बारे में थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज, कहाँ पर हुए हैं? हांगझू में हुए हैं बच्चों। कौन से स्टेडियम में, जिसे बिग लोटस भी कहा जाता है? तो ओलंपिक स्पोर्ट्स सेंटर स्टेडियम है, उसे बिग लोटस भी कहा जाता है। उसमें पदक तालिका में पहले नंबर पे चीन है बच्चों। कितने गोल्ड मेडल थे चीन के? दो सौ एक गोल्ड मेडल है, पूछ लेना है। ठीक है, कितने टोटल मेडल हैं चीन के? तीन सौ तिरासी टोटल मेडल हैं। किनसे? तीन सौ तिरासी। भारत का स्थान चौथा है। भारत के कुल पदक एक सौ सात है। भारत ने कैसे जीते हैं पदक? अट्ठाईस, अड़तीस, इकतालीस। अट्ठाईस, अड़तीस, इकतालीस बच्चों। सौवां पदक महिला कबड्डी टीम ने चीनी ताइपे को हराया था। मोटो है heart to heart at future बच्चों, याद रखना है। ठीक है, चलो ऑफिशियल थीम सॉन्ग क्या है? विद you and मी। बच्चों चीन ने कितने बार मेजबानी की है? तीन बार, और कुल खेल थे चालीस। शुभंकर महत्वपूर्ण होता है। चेन चेन, कांग कांग, लियान लियान, तीनों स्पोर्टी रोबोट हैं। क्या है? स्पोर्टी रोबोट बच्चों। भारतीय दल की ऑफिशियल स्पॉन्सर कंपनी अमूल थी। जब उद्घाटन हुआ तो भारत का झंडा हाथ में लेके कौन चले? लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत सिंह चले बच्चों। यानी कि ये मुक्केबाज हैं हमारी, और ये बच्चों कौन है? ये हॉकी के कप्तान हैं। जब ध्वजवाहक कौन बने? जब इसका समापन हो रहा था तो झंडा कौन हाथ में लेके चले? तो बच्चों पी आर श्रीजेश कौन है? केरल के हैं, और वैसे हमारी हॉकी टीम के क्या हैं? गोलकीपर हैं। भारत के कुल खिलाड़ी थे छह सौ पचपन बच्चों। ठीक है, हमने पुरुष क्रिकेट टीम में गोल्ड जीता, महिला में भी गोल्ड जीता। महिलाओं ने किसे हराया? श्रीलंका को हराया। पुरुषों में हम किसके साथ फाइनल में पहुंचे? अफगानिस्तान के साथ पहुंचे थे। बच्चों किस खेल में हमने इकतालीस साल बाद गोल्ड मेडल जीता है? घुड़सवारी। पहला स्थान चीन का, याद रखना है, तीन सौ तिरासी जिनमें से दो सौ एक गोल्ड। दूसरा जापान, तीसरा दक्षिण कोरिया, चौथा भारत। पहला चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, भारत। चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, भारत। चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, भारत बच्चों ध्यान रखना है। ठीक है, चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, भारत। जो पचास मीटर थ्री पोजीशन राइफल थी उसमें बच्चों किसने गोल्ड मेडल जीता और रिकॉर्ड बनाया वर्ल्ड? तो सिफ्त कौर सामरा ने। कौन है? शूटर है। कौन है? शूटर है बच्चों। पहला हमारा गोल्ड किस टीम ने जीता था, इसमें किसने जीता था? तो पुरुषों की जो 10 मीटर एयर राइफल की टीम है उसने इन खेलों के लिए हमारा पहला गोल्ड मेडल जीता था। और बच्चों उसमें रुद्रांश कौन है? रुद्रांश पाटिल हैं, दिव्यांश सिंह पवार हैं और ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर हैं बच्चों, ठीक है। सबसे ज्यादा पदक हमने किसमें जीते? एथलेटिक्स में, कुल 29, जिसमें 6 गोल्ड थे, लेकिन 7 निशानेबाजी में थे हमारे। गोल्ड की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा गोल्ड हमने किसमें जीते? निशानेबाजी में जीते। किसमें? निशानेबाजी में बच्चों। अगर हमने बात करें तो पुरुष भाला फेंक प्रतियोगिता में हमने गोल्ड जीता। महिलाओं में भी अन्नू रानी ने हमें गोल्ड दिलवाया। किसने दिलवाया? अन्नू रानी ने हमें गोल्ड दिलवाया बच्चों, महिलाओं में भी याद रखना है। 3000 मीटर की रेस और 5000 में अविनाश मुकुंद सांबले ने हमको दिलवाए 3000 के में गोल्ड और 5 के में रजत। 3000 के में गोल्ड और 5 के में रजत बच्चों याद रखना है। शॉर्ट पुट में तजिंदर पाल सिंह तूर ने गोल्ड जीता। जेवलिन में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता। 5000 मीटर की रेस में पारुल चौधरी ने गोल्ड जीता है बच्चों। स्क्वैश की जो पुरुष टीम है स्वर्ण पदक जीता है। स्क्वैश मिक्स्ड टीम जो है हमने गोल्ड मेडल जीता है। तीरंदाजी में याद रखना कि जो हमारा ओजस प्रवीण देवताले हैं गोल्ड मेडल जीता है। ज्योति सुरेखा वेनम ने गोल्ड मेडल जीता है और जब दोनों ने टीम बनाई तो भी गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। इसके अलावा बच्चों गोल्फ में पहली बार हमें पदक मिला और वो गोल्फ में हमें क्या मिला था बच्चों? गोल्फ में हमें महिला ने दिलवाया, अदिति अशोक है। ओलंपिक में भी हिस्सा लिया था ना अदिति अशोक ने, पता होगा आपको अदिति अशोक। तो इन्होंने हमें रजत पदक दिलवाया। क्या दिलवाया? रजत पदक दिलवाया, ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसके अलावा बच्चों जब महिलाओं की टीम बनी तीरंदाजी की, यानी पुरुष के व्यक्तिगत में, महिलाओं के व्यक्तिगत में और मिक्स्ड टीम में तो हमने गोल्ड जीता ही। इसके अलावा एक टीम बनी महिलाओं की, उसमें भी हमने गोल्ड जीता, ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। चलो उसमें भी गोल्ड जीता है बच्चों। हमें पहली बार बैडमिंटन का जो डबल्स का क्या दिलवाया है, पदक दिलवाया है, गोल्ड मेडल किसने? सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने। महिला कबड्डी टीम ने स्वर्ण पदक जीता था। ये हमारा कौन सा 100वें नंबर का था, किसको हराया था? चीनी ताइपे को। पुरुष कबड्डी में हमने किसको हराया? ईरान को हराया। पुरुष हॉकी में बच्चों हमने क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता, जापान को हराया। और महिला हॉकी में हमने जीता है कांस्य पदक। क्या जीता है? कांस्य पदक। बच्चों ये महत्वपूर्ण बनते हैं, यही आपके महत्वपूर्ण बनते हैं, ध्यान रखना है, ये आपके महत्वपूर्ण बनते हैं। RWA current affairs, RWA current affairs बच्चों ध्यान रखना है, ये आपकी क्या है?
RW current affairs, ये आपका टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपको इसकी पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी। सुबह वाली वीडियो भी देख लेना, अभी थोड़ा सा टाइम है, वो बहुत महत्वपूर्ण है संसद पे। और वो बच्चों कल आ, मिक्स जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कुछ, वो मैं करवाऊंगा कल, फिर परसों हम करवाएंगे नोबेल, ठीक है, नोबेल। सैटरडे में मेरी कोशिश रहेगी कि सैटरडे में जो जुलाई है उसका एक पार्ट, ठीक है, उसका एक पार्ट। और वैसे तो अब जो पैट वाले बच्चे हैं ना, उन्हें मंथली के बजाय उनके दो चार टॉपिक ही और करवा देता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा है ना, दो चार टॉपिक ही और करवा देता हूँ, और अभी वो ज़्यादा मंथली के चक्कर में मत कर पड़ो। उसके बाद वैसे मैं करवाऊँगा इस सैटरडे और संडे में मैं जुलाई भी ख़त्म करवा दूंगा, लेकिन पेट वाले बच्चों अब उसे बेशक मत देखो, मैं आपके लिए कुछ और चीज़ें लेके आऊँगा, ठीक है। आपके लिए टॉपिक वाइज शाम की क्लास आप नॉर्मल वाली ले लो, वो मैं आपका जब एग्ज़ाम भी हो जाएगा उसके बाद जिसकी आप मान लो दिल्ली पुलिस का भी फॉर्म भरा हुआ है तब ले लेना, लेकिन अभी मंथली आप छोड़ दो बेशक, है ना, अभी छोड़ दो बेशक मंथली। चलो अभी के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों, सुबह की क्लास में सुबह वाले बच्चों से मिलेंगे, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।